Welcome to Edu Simple. अज़ीज़ तलबा तालिबात, आपने देखा होगा कि आपके हर क्वेश्चन पेपर में सवाल नंबर पाँच में से आपको कोई एक क्वेश्चन करना होता है छः छः मार्क्स के लिए ख़त या तो फिर आपको खुलासा लिखना होता है। तो हमने लेटर राइटिंग के लिए भी एक वीडियो बनाई है और हमारे क्वेश्चन पेपर जो भी हमने सॉल्व किया उसमें भी आपको लेटर बताए हैं। लेकिन कई बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि मैडम खुलासा भी बताइए। तो देखिए आप इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप खुलासा किस तरह लिखेंगे। इसके पहले हमने इश्तिहार नवीसी, खुतूत नवीसी और मजमून नवीसी की वीडियो बनाई है, जिसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। ये सवाल लिया है हमने आपके हाँ, दसवीं जमात का क्वेश्चन पेपर है 2020 का, उसमें का ये सवाल है, ज़ैल के इक़्तिबास को गौर से पढ़िए और इक़्तिबास का खुलासा लिखिए। पहले आपको इक़्तिबास गौर से पढ़ना है। कुदरत ने ऐसे कई परिंदे और जानवर पैदा किए हैं जो माहौल को साफ़ सुथरा रखने के ज़िम्मेदार है, क्योंकि वो बहुत सी सड़ी गली चीज़ों को अपनी ग़िज़ा के तौर पर खाती है। ऐसे सफाई करने वाले परिंदों और जानवरों की मौजूदगी सेहतमंद माहौल बनाए रखने में मददगार साबित होती है। गिद्ध की शोहरत भी सफाई करने वाले परिंदे के तौर पर ही रही है, मगर अब इनकी तादाद में दिन ब दिन कमी होती जा रही है और माहौल को आलूदगी से पाक रखने में दुश्वारी पेश आ रही है। पहले ये होता था कि देही इलाकों और कस्बों में मरे हुए जानवरों को रिहाइश से इलाके से दूर फेंक दिया जाता था, जहां थोड़ी ही देर में सैकड़ों गिद्ध उन्हें खाने के लिए आ पहुंचते थे। लेकिन आज ये लाशें हफ्तों तक पड़ी रहती है, जिसकी जिससे इलाके में गंदगी और बदबू फैल जाती है। शहरी इलाकों की हालत भी नाजुक होती जा रही है। मुर्दा जानवरों के पड़े रहने से शहरी इलाके भी आलूदगी के मसाइल से दो चार हो रहे हैं। देखिए, खुलासा लिखने से पहले ये समझ लेंगे कि बताया क्या जा रहा है। इसमें हमें गिद्ध के बारे में बताया जा रहा है कि बहुत सारे कुदरत ने ऐसे जानवर पैदा किए हैं जो मुर्दा जानवर को खाते हैं, जिसकी वजह से माहौल साफ़ सुथरा रहता है और उनकी तादाद में कमी आने की वजह से अब बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना हमें करना पड़ रहा है और माहौल में गंदगी फैल रही है। तो इस तरह आपको इसका खुलासा लिखना है। खुलासा इस तरह लिखिए आपके, खुलासा ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना होता है, लेकिन ऐसा लिखना होता है कि मतलब वाज़ेह हो जाए। जैसे कि यहाँ पर देखिए, कुदरत ने कई ऐसे जानवर और परिंदे पैदा किए हैं जो माहौल को साफ़ सुथरा रखने में मददगार होते हैं। गिद्ध भी इन्हीं में से एक है। पहले देही इलाकों में लोग मुर्दा जानवरों को रिहाइश से दूर फेंक दिया करते थे। थोड़ी ही देर में उन्हें खाने के लिए वहाँ सैकड़ों गिद्ध जमा हो जाया करते थे। लेकिन गिद्ध की तादाद में कमी आने की वजह से मुर्दा जानवरों की लाशें हफ्तों तक पड़ी रहती है और उनकी सड़ने की वजह से माहौल में बदबू और आलूदगी बढ़ती जा रही है। शहरी इलाकों का भी यही हाल है। देखिए, हमने छोटे से पैराग्राफ में सारा मतलब वाज़ेह हो गया है, तो इसे कहते हैं खुलासा करना। इस तरह से आप खुलासा करेंगे।
एक और देखते हैं, ये 2021 रिपीट कोर्स का क्वेश्चन पेपर में ये पूछा गया था। तो देखिए अब इसे हम पहले पढ़ लेंगे। अहाते के शुमाली गोशे में एक नीम का दरख्त है। कुछ दिन हुए वार्ड ने इसकी टहनी को काट, इसकी एक टहनी काट दी थी और जड़ के पास फेंक दी। बारिश हुई, तमाम मैदान सरसब्ज होने लगा। नीम की शाखों ने भी जर्द छिचड़े उतार कर बाहर की शादाबी का नया जोड़ा पहन लिया। जिस टहनी को देखो हरे हरे पत्तों और सफ़ेद सफ़ेद फूलों से लदी हुई थी, लेकिन इस इसकी कटी हुई टहनी को देखिए तो गोया इसके लिए कोई इनकलाब आया ही नहीं, वैसी की वैसी सूखी पड़ी पड़ी थी पड़ी है। ये भी दरख्त इसी दरख्त की एक शाख है जिसे बरसात ने आते ही ज़िंदगी और शादाबी का नया जोड़ा पहना दिया। ये आज भी दूसरी टहनियों की तरह बहार का इस्तकबाल करती है, मगर अब उसे दुनिया के मौसमी इनकलाब से कोई सरोकार ना रहा। बहार, खिज़ां, गर्मी, सर्दी, खुश्की व तरावत इसके लिए सब यकसा हो गए। तो देखिए इसमें क्या बताया जा रहा है कि एक टहनी को दरख्त से काट दिया गया है, अब उस पर माहौल का कोई असर नहीं होता, वो वैसी की वैसी पड़ी रहती है। तो इसे आपको खुलासे में लिखना है। खुलासा इतना लिखिए, बस छोटा सा लिखना है और उसमें आप, आपका तमाम मफहूम वाज़ेह हो जाना चाहिए। देखिए हमने इसका खुलासा लिखा है। अहाते के शुमाली कोने में एक नीम का दरख्त था। कुछ दिन पहले एक वार्डे ने इसकी एक टहनी काट कर जड़ के पास फेंक दी। बारिश आने पर सारा मैदान सरसब्ज हो गया, नीम का दरख्त भी हरा भरा हो गया। इसकी हर टहनी पर हरे हरे पत्तों और सफ़ेद सफ़ेद फूलों से भरी हुई थी, लेकिन कटी हुई टहनी के लिए कोई बदलाव नहीं आया था। वो अब भी सूखी पड़ी थी। दरख्त से अलग होने की वजह से अब इस पर मौसम का कोई असर नहीं होता। देखिए जो उस पैराग्राफ में बताई जा रही है बात, वो इसमें भी वही बात बताई जा रही है शॉर्ट में, यानी मफहूम तमाम पूरा वाज़ेह हो गया है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आया होगा।